नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार मस्को न्यूज़ में। दोस्तों, बात करने वाला हूं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग पर कल होने वाले एक महाधरने के संबंध में। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको किसी भी भर्ती के संबंध में या परिणाम के संबंध में कोई भी न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, पिछले दो या तीन महीनों से मैं इस बात को बार-बार कहता हुआ आ रहा हूं, हर भर्ती के छात्र से यही मेरा कहना था कि अगर आप यूपी ट्रिपल एस सी पर धरना करना चाहते हो तो धरना सभी एक साथ कीजिए, सारी भर्तियों के बच्चे एक साथ मिलकर ही धरना करोगे तभी आपके धरने का कोई असर आयोग के अधिकारियों पर, आयोग के चेयरमैन पर पड़ेगा। और मुझे लगता है ये बात कल सच साबित होने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, कल डेट है पाँच अक्टूबर और कल के दिन यूपी ट्रिपल एस सी पर एक बहुत तगड़ा धरना आयोजित होने जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, मैं आप सभी को बताना चाहता हूं, लोअर टू के छात्र, mandi parishad के छात्र, होम्योपैथिक फार्मासिस्ट के छात्र और शायद एक भर्ती और है उसके छात्र, कम से कम चार भर्तियों के छात्र कल यूपी ट्रिपल एस सी पर पहुंच रहे हैं। और आप सभी से कहना चाहता हूं, जितने भी छात्र इन भर्तियों से जुड़े हुए हैं, कृपया करके अपने सभी साथियों का साथ दीजिए। देखिए, धरना घर बैठे धरना धरना चिल्लाना ये बात एक अलग होती है और धरने में एक्चुअल में जाना ये बात एक अलग होती है। देखिए, ऐसा मौका आपको बार-बार नहीं मिलेगा जब सारे छात्र एक साथ इकट्ठा हो जाएं। अगर मानो धरने में बीस तीस छात्र ही पहुंचे तो उस धरने का कोई मतलब नहीं बनता। और कल को आप फिर कहना शुरू कर दो कि भाई धरना आयोजित कर लीजिए, फिर बार-बार कौन आएगा? ऐसे धरने आपको बार-बार देखने को नहीं मिलेंगे। केवल ये धरना ऐसा धरना है जहां हर भर्ती का छात्र कल सम्मिलित हो रहा है। तो आप सभी से कहना चाहता हूं भैया, इस धरने को जितना आप मजबूत बना सकते हैं उतना मजबूत बना लीजिए, क्योंकि धरना ऐसा बार-बार आयोजित करना बहुत मुश्किल होता है। ठीक है, और मैं कहना चाहता हूं लोअर टू वाले, मंडी वाले, होम्योपैथिक फार्मासिस्ट वाले और शायद JE वाले छात्र भी आ रहे हैं कल। तो सभी भर्तियों के छात्र पूरी की पूरी अधिक संख्या में, जितना अधिक हो सके उतना पहुंचिए। और केवल यार एक ही बार तो आना है, बार-बार ऐसे धरने आयोजित नहीं हो पाते, केवल एक ही बार आना है। और एक ही बार में अगर आप चाहो तो इस पूरे आयोग को हिला सकते हो, एक ही बार में। बार-बार आपको धरना करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जिस तरह से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यूपीपीएससी अपनी पटरी पर आ चुका है, अगर आप चाहते हो और आपके अंदर दम है तो आप यूपी ट्रिपल एस सी को भी पटरी पर ला सकते हो। ठीक है, वरना ये आयोग ऐसा आयोग है जो आपकी लाइफ लंबे समय तक बर्बाद करता रहेगा और इस आयोग में कोई बदलाव नहीं होगा।
जब इस आयोग ने 2017-18 में काम करना शुरू किया था, उस आयोग की, इस आयोग की जो स्पीड जब थी काम करने की, बिल्कुल वही स्पीड आज है। करीब साढ़े तीन साल बाद भी इसकी यही स्पीड है काम करने की, जो स्पीड इसकी साढ़े तीन साल पहले थी। तो अब आप सोचिए कि आपको नौकरी किस तरह मिल सकती है इस आयोग से। मुझे तो लगता है आने वाले दो साल के अंदर भी आपको सिलेक्शन नहीं मिलने वाला इस आयोग से। बाई चांस आपका परिणाम भी आ गया तो आपको ये परेशान कर देंगे विभाग तक फाइल पहुंचाने के लिए या ज्वाइनिंग के लिए। इसलिए आप सभी से कहना चाहता हूं भैया धरना दीजिए, और धरना कल ज़बरदस्त होने वाला है। जो भी छात्र जा रहे हैं कृपया करके उन सभी छात्रों का आप भी साथ दीजिए, धरने में आइए। अगर धरने में 700-800 छात्र कल उपस्थित हो जाते हैं तो इस आयोग को पटरी पर लाने से कोई नहीं रोक पाएगा। ठीक है दोस्तों, देखिए धरना बार बार आयोजित नहीं होता, कल वो डेट है, कल वो समय है, इसलिए कृपया करके आप सभी आइए। चाहे आप 200 किलोमीटर दूर हो चाहे 400 किलोमीटर दूर हो, एक बार आने में कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, देखिए अगर आपको नौकरी कल को लग भी गई तब भी आपको बाहर रहकर ही नौकरी करनी पड़ेगी, इसलिए आप आइए, इस आने में कोई दिक्कत नहीं है, कोई संकट नहीं है। अगर आप सिलेक्शन चाहते हैं, जल्दी अपनी ज्वाइनिंग चाहते हैं, सिलेक्शन चाहते हैं, परिणाम चाहते हैं, तो भैया आपको आना पड़ेगा और अपने सभी साथियों का साथ देना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, पर कल को आप ये कहोगे कि भाई धरना फिर से आयोजित कर लो, धरने बार बार आयोजित नहीं होते। जब धरना होता है तभी आप सभी को इकट्ठा होना होता है, यही एक सही चीज़ है। ठीक है, एकता में ही ताकत होती है। और कल के दिन सभी छात्र आ रहे हैं तो कृपया करके आप भी उन साथियों का साथ दीजिए और पूरा तगड़े तरीके से इस धरने को पूरा कराइए। ठीक है दोस्तों, ये खबर है यूपी ट्रिपल एस सी से धरने के संबंध में, और कोई भी जानकारी मुझे मिलती है तो आपको सबसे पहले मेरे चैनल पर दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।